हेलो एवरीवन, JAI BHOLENATH। कैसे हो आप सब लोग? आशा करती हूँ आप सब लोग बहुत अच्छे होंगे। सो, आज हम जो रीडिंग करने जा रहे हैं वो देखेंगे कि आपके पर्सन की क्या फीलिंग्स है इस वक्त, current feelings of your partner. General timeless reading है और तब तक जब तक मैं ये रीडिंग कर रही हूँ आप वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और आपके पर्सन की करंट फीलिंग्स क्या है ज़रूर अच्छे से सुनिए, कान खोल के, ठीक है। चलो, किंग ऑफ स्वॉर्ड की एनर्जी है और <clears throat> बॉटम में टेन ऑफ स्वॉर्ड है, जेमिनी, एक्वेरियस, लिब्रा। सो मुझे यहाँ पे ऐसा लग रहा है जैसे कि सब कुछ ख़त्म करके या फिर सब कुछ ख़राब करके ये पर्सन बहुत ज़्यादा चुपचाप बैठे हुए हैं। कहीं ना कहीं एटीट्यूड में वो बैठे हुए हैं। आपको ये बात थोड़ी बुरी लग सकती है या फिर अच्छी नहीं लग सकती है, बट ये ऑनेस्ट थिंग है कि अपने हाथों से सब कुछ ख़राब कर दिया और अभी खुद ही इतने एटीट्यूड में या फिर अक्कड़ में बैठे हैं और आपको यहाँ पे तकलीफ़ हो रही है कि इतना सब कुछ करके एक इंसान कैसे चुप बैठ सकता है। मैं तो यहाँ पे बहुत ज़्यादा परेशान हूँ, वो वहाँ पे कैसे चुपचाप बैठ सकता है, ठीक है। ऐसा कहीं ना कहीं आपको लगता है और वो एक तरीके के एटीट्यूड में ये है कि मैंने सब कुछ ख़राब किया, अगर मैं जाके अभी माफ़ी मांगूँ या फिर अपनी गलती एक्सेप्ट करूँ तो अ, ऐसा होगा कि अम, आप बोलोगे कि चलो माफ़ी मांग रहा है, ठीक है। मतलब समझ रहे हो, एक इंसान अगर आके माफ़ी मांगे तो उसकी ईगो के ऊपर बात आ जाएगी ना, तो वो वो चीज़ को नहीं करना चाहते। और डेफिनेटली यहाँ पे क्या कर रहे हैं, अ, वो हर एक चीज़ को चुपचाप बैठ के एनालिसिस कर रहे हैं, चुपचाप बैठ के देख रहे हैं। अब उनकी एक ये भी थॉट्स है कि अ, अगर ये रिश्ता ख़त्म हुआ है या फिर इसमें ब्रेक आया है तो आगे क्या, मतलब what is future of this connection, इस कनेक्शन का फ्यूचर क्या हो सकता है, ये भी वो कहीं ना कहीं सोच रहे हैं। क्या मुझे वापस जाना है, रीयूनियन करना है या आगे बढ़ना है, मुझे क्या करना है। कहीं ना कहीं वो कंफ्यूज तो मैं नहीं बोलूँगी, वो मुझे सोचते हुए चीज़ें दिख रहे हैं। और ऐसा मुझे लग रहा है कि ये ना, ये पर्सन परमानेंटली आपसे दूर नहीं जाते हैं, कुछ दिनों के लिए जाते हैं फिर वापस आ जाते हैं, फिर कुछ दिन फीलिंग्स दिखाते हैं और फिर चीज़ों को कंट्रोल करते हैं। You know, ये पर्सन डेफिनेटली आपको शांति से जीने नहीं दे रहे हैं। हर एक चीज़ उनका एक बड़ा ही अजीब के अजीब किस्म के इंसान है, बट मुझे वही दिख रहा है। आप अगर उनको बोलोगे भी ना कि तुमने ये गलती किया है और उसको मानो और इसको मान के जो है तुम ये करो, मुझे कन्वेंस करने की कोशिश करो, तो कहीं ना कहीं ये पर्सन बोलेंगे कि नो, मैं बिल्कुल भी ये कोशिश नहीं करूँगा या फिर नहीं करूँगी, ठीक है। इस तरीके के इंसान मुझे थोड़े से दिख रहे हैं। मतलब गुस्सा आपको होना चाहिए, वो अकड़ के बैठे हुए हैं, जैसे आप उनको आ, मनाओ, ठीक है।
नेक्स्ट है the devil energy, Capricorn energy और बॉटम में टू ऑफ पेंटिकल्स। पैसों को लेके आप दोनों के बीच में, कैप्रिकॉन टॉरस वर्गो भी है, पैसों को लेके आप दोनों के बीच में कुछ बातें, कुछ आर्गुमेंट्स हो सकता है, हुआ है, अगर हुआ है तो ज़रूर बताना, समथिंग रिलेटेड टू मनी। और मुझे यहाँ पे एक चीज़ दिख रही है कि बहुत ज़्यादा उनके डिज़ायर्स हैं आपको लेके, ठीक है, मतलब समझ रहे हो किस टाइप के डिज़ायर्स। अब इसको नेगेटिव वे में मत लो, क्योंकि क्योंकि आप दोनों कपल हो, क्योंकि आप दोनों की ही फीलिंग्स है इस रिश्ते में, तो कहीं ना कहीं इस तरह की डिज़ायर्स रहना लाजमी है, ठीक है। तो बहुत ज़्यादा हाईली सेक्सुअल डिज़ायर्स इनका आपके प्रति है, पहली बात। दूसरी बात, मुझे लगता है कि आप दोनों अभी भी कनेक्टेड हो, चाहे ये कार्मिक कॉर्ड से कनेक्टेड हो या फिर किसी तरीके से कनेक्टेड हो, आप दोनों कनेक्टेड हो। आपका दिल, आप लोगों का दिमाग बहुत अच्छे से कनेक्टेड है और लेकिन टॉक्सिसिटी यहाँ पे बहुत हो गई है। मतलब दोनों को प्यार तो है, दोनों को एक दूसरे के प्रति लाइकिंगनेस तो है, लेकिन कड़वाहट रिश्ते में बहुत ज़्यादा आ गई है और ये जो कड़ कड़वाहट आ गई है वो इतना ईजिली निकल नहीं रहा है, राइट। तो आप दोनों जब भी इस रिश्ते की नई शुरुआत करने के लिए जाते हो, चीज़ें बैलेंस नहीं होती है, क्योंकि चीज़ें बहुत कड़वी हो चुकी है। एक दूसरे की बातें आप दोनों को समझ नहीं आ रही है, आपको लगता है वो नहीं समझते हैं, उनको लगता है आप नहीं समझते हो। तो ये चीज़ मुझे दिख रही है। थोड़ा सा अपने रिश्ते में, रिश्ते से नज़र उतार लो, अपने रिश्ते को क्लेंस कर दो, नेगेटिविटी रिमूवल करवा लो, जिस पे भी बिलीव हो उसके पास जाओ, एक स्पेल करवा लो नेगेटिविटी रिमूवल स्पेल का। मैं भी करती हूँ या फिर आपको जिनके ऊपर बिलीव है वो करवा लो, क्योंकि वो हो रहा है यहाँ पे एक्चुअली में। मिसअंडरस्टैंडिंग दिन ब दिन बढ़ती जा रही है, तो चाहे आप दोनों के बीच में जितना प्यार हो, बात तो अच्छे से नहीं होगा, डिप्रेस्ड हो जाओगे आप दोनों, ठीक है। और मुझे लगता है कि आपके पार्ट, आप में से कुछ लोगों के पार्टनर या फिर आप, ऐसा होता है बहुत ज़्यादा ना ऐसे गाली गलोच करते हैं, मतलब स्लैंग्स बहुत ज़्यादा यूज़ करते हैं, ऐसी बातें बहुत बोलते हैं, या फिर बहुत नशा करने की आदत है, इस तरीके की चीज़ें भी मुझे दिख रही है, ठीक है। जो भी है ये अच्छा नहीं है, ठीक है। मतलब तुम लोग ऐसा बोल सकते हो कि हम दोनों जुड़े हुए तो हैं, लेकिन रिश्ते में कुछ पॉजिटिविटी नहीं है। इतना कनेक्टेड होने के बाद, इतना जुड़ा हुआ होने के बाद अगर प्यार के बदले दोनों एक दूसरे के प्रति आग उगलोगे तो क्या है इस रिश्ते का फ़ायदा। सो ऐसा प्यार होके भी फ्रूटफुल नहीं है, तो समझने की कोशिश ज़रूर करो। जो रेमेडी की बोला जा रहा है वो ज़रूर करो, अपने रिश्ते में पॉजिटिविटी लाने की कोशिश करो, ठीक है। इस चीज़ के लिए रेमेडी करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, स्विच वर्ड चैंट करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, भगवान की पूजा करना अपने रिश्ते के नाम से बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, ताकि एक दूसरे के प्रति जो एक ख़राब विचार है वो अलग हो जाए, वो दूर हो जाए, ठीक है।
स्ट्रेंथ बॉटम में है, क्वीन ऑफ, मैं इसको क्लैरिफाई करती हूँ। Angels please clarify strength. Leo Leo energy है यहाँ पे और four of pentacles. Okay, so मुझे यहाँ पे ऐसा लग रहा है कि अम, आपके पार्टनर ना बहुत ज़्यादा आपको पकड़ के रख रहे हैं, ठीक है, आपको let go नहीं कर पा रहे हैं। आप क्या कर रहे हो, आप तो let go कर ही नहीं पा रहे हो, ये तो बहुत क्लियर थॉट है यहाँ पे मुझे दिख रहा है, लेकिन आपके पार्टनर भी नहीं कर पा रहे हैं। गाइस अभी तक रीडिंग देख रहे हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। तो बेसिकली मुझे यहाँ पे ऐसा लग रहा है कि ये पर्सन जो है अपनी हर एक दिल की बात को, अपने हर एक चीज़ को अपने दिमाग में बहुत ज़्यादा बैठा के रख रहे हैं और कुछ भी ऐसी चीज़ होना आप let go कर देते हो लेकिन ये नहीं कर पाते। मतलब हर एक इशू को, लड़ाई झगड़े को, हर एक छोटी छोटी बात को आपको लगता होगा कि पता नहीं इसको क्या हुआ है, लेकिन ये ना दो महीने पुरानी बातों को भी बहुत ज़्यादा पकड़ के रखते हैं। मतलब आप नखरा दिखाना चाहिए लेकिन आप नहीं दिखा रहे हो, ये गलती करके ये दिखा रहे हैं, ठीक है। और एक चीज़ मुझे यहाँ पे लगता है कि ये इंसान ना ऐसे हैं कि बहुत कंट्रोलिंग नेचर के हैं, ठीक है। अब उनको जब आप कंट्रोल करने जाते हो तो वो कंट्रोल हो जाते हैं ऑनेस्टली। ये आपको क्या दिखाते हैं पता नहीं कि मैं तुम्हारी बात सुनता नहीं हूँ, ये है वो है, लेकिन कहीं ना कहीं आप उनको अगर समझाने जाते हो, कुछ बोलने जाते हो, ये आपकी बातों में आ ही जाते हैं। आपको पहले मना कर देते होंगे लेकिन बाद में सोचते हैं और आपकी बात में आ जाते हैं। अभी मुझे ये सिचुएशन ऐसा लग रहा है जैसे कि ये पर्सन बहुत या तो करियर फोकस्ड है या तो ऐसी चीज़ों के ऊपर इस रिश्ते में उनका फोकस है जो चीज़ इम्पोर्टेंट है ही नहीं, जिसको पकड़ के रखोगे तो ज़्यादा चीज़ें इशू होगा। थोड़े से मुझे पैसे वैसे के मामले में खर्च करते हुए बहुत सोचते हुए ये नज़र आ रहे हैं। शायद इनका प्रॉपर्टी का बिजनेस हो, शायद इनका अपना घर बन रहा हो, कुछ ऐसे साइन भी यहाँ पे हो सकती है। और अपने घर बन रहा हो, इस काम में बिज़ी हो, पैसा कहीं इन्वेस्ट नहीं करना चाहते ये इस वक्त, ठीक है। या फिर इनके लिए अगर वो इस वक्त कहीं पैसा इन्वेस्ट करे तो इनके लिए बिल्कुल अच्छा नहीं होगा। अगर आपकी बात हो रही है तो उनको बता देना इस वक्त कहीं पे भी मनी इन्वेस्ट ना करें। ओके, नेक्स्ट देख लेते हैं और ये पर्सन की क्या फीलिंग्स है। ये ना दोगलापन है <laughs> ऑनेस्टली ये दोगलापन है। एक तरफ दिखाते हैं कि तुम्हारे लिए मेरा गुस्सा है, दूसरा तरफ दिखाते हैं कि तुम्हें तो मैं जाने नहीं दूंगा या फिर जाने नहीं दूंगी, पकड़ के रखूंगा, रखूंगी, इस तरीके की एनर्जी। <clears throat> The star की एनर्जी है एंड uh, यहाँ पे है सेवन ऑफ पेंटिकल्स। क्या बात है, आज पता नहीं क्यों बहुत ज़्यादा स्ट्रांगली कैप्रिकॉन, टॉरस, वर्गो आज मुझे दिख रही है, अभी एक्वेरियस दिखा। सो बेसिकली क्या चीज़ है, ये पर्सन जो आपके साथ ना एक अपॉर्चुनिटी चाहते हैं, एक नया रास्ता चाहते हैं या फिर एक नई शुरुआत चाहते हैं। अब आपने बहुत बार सुनी होगी ये नई शुरुआत चाहते हैं लेकिन करते नहीं हैं। क्यों नहीं करते हैं? क्योंकि उनको ऐसा लगता है कि जब हर तरीके का सिचुएशन अच्छा होगा, मतलब हर तरीके से करियर सेटल होगा, हम दोनों के बीच में ये इशू ख़त्म हो गया होगा, वो इशू ख़त्म हो गया होगा, जब हर तरीके की पॉजिटिविटी आ रही होगी ना, हर तरीके से चीज़ें अच्छी हो रही होगी, तब हम न्यू स्टार्ट करेंगे, तब हम दोनों एक दूसरे के साथ अप्रोच करेंगे। उससे पहले करेंगे तो कुछ फ़ायदा होगा नहीं, या फिर सोच समझ के करना है, ये उनका एक दिमाग में बैठ गया है। अब चीज़ें उनको ये समझना चाहिए कि परफेक्ट टाइम कभी आता नहीं है, टाइमिंग को परफेक्ट करना पड़ता है, राइट। सो, अ, यहाँ पे मुझे कहीं ना कहीं लग रहा है कि with this seven of pentacles कुछ सोच विचार इनके दिमाग में बहुत ज़्यादा चल रहा है और मुझे लगता है कि ये आपसे बहुत जल्दी सडनली कोई बात शेयर कर सकते हैं, हेल्प मांग सकते हैं, कुछ इस तरीके से हो सकता है। अ, बहुत ज़्यादा ओपन पर्सन नहीं है ये, लेकिन कोशिश कर रहे हैं कि वो आपके लिए ओपन हो जाए, ठीक है। ओपन पर्सन मतलब ये शायद बहुत सारी बातें अभी तो शेयर नहीं कर रहे हैं और ना ही करना चाहते हैं, लेकिन वो ट्राई कर रहे हैं कि थोड़ी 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 बातें आपके साथ शेयर करें, क्योंकि आप यही गुस्सा कर रहे हो कि क्या हो गया है तुम्हें, क्यों तुम ऐसे चले गए या फिर छोड़ के, क्या इशू है। तो उन्होंने आपको कुछ बताया तो है नहीं, सो आपके अंदर भी एक गुस्सा है और उनके अंदर भी एक गुस्सा है कि तुम क्यों नहीं समझे। तो उनको धीरे धीरे ये चीज़ समझ आ रहा है कि आप एक्चुअली में इतने इरिटेट गुस्सा क्यों हो रहे हो, क्योंकि वो आपको कुछ समझाते नहीं हैं और आप कैसे भी समझोगे, थोड़ी आप अंतर्यामी हो, ठीक है। ये सिचुएशन है। और मुझे इमोशनल तो दिख रहे हैं, अब रोना धोना वाला इमोशनल नहीं, मतलब फीलिंग्स होने वाला इमोशंस, वो मुझे दिख रहा है कि हाँ, इस इंसान को आपके लिए फीलिंग्स है, इस इंसान को आ, you know इनके दिल में आपके लिए सॉफ्ट कॉर्नर है, ये सारी चीज़ें हैं मुझे जो कि दिख रहा है। अब इस चीज़ को है तो मना थोड़ी करूँगी, ठीक है। चलो <clears throat> कुछ और कार्ड्स देखते हैं। अभी तक रीडिंग देख रहे हो तो प्लीज़ I hope आप लोगों ने रीडिंग को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब ये सब कर दिया होगा ना। ये तो मेरा करंट फेवरेट डेक बन गया है, इतना ब्यूटीफुल डेक है ना, मैं इसको हर रीडिंग में यूज़ कर रही हूँ। एंजल्स प्लीज़ हमें गाइड करें कि ये पर्सन की और ये वो, अ, इस वक्त क्या चाहते हैं इस रिश्ते में, आपसे क्या चाहते हैं इस वक्त, इस रिश्ते में क्या चाहते हैं।
टेम्परेंस, सजिटेरियस। ये बेसिकली चाहते हैं कि आप दोनों के बीच में चीज़ें बैलेंस हो जाए, वर्कआउट हो जाए काम, ठीक है। अ, उनको ऐसा फील हो रहा है कि उनकी दुनिया बहुत अलग है, आपकी दुनिया बहुत अलग है, आप दोनों की प्रायोरिटीज़ अलग है, आप दोनों का ज़िंदगी जीने का, काम करने का सलीका बहुत अलग है, आप दोनों का गोल्स अलग है। बेसिकली उनको ऐसा लग रहा है कि हम दोनों का गोल्स अलग है, तुम्हें लाइफ से कुछ और चाहिए, उनको लाइफ से कुछ और चाहिए, लेकिन दोनों एक दूसरे को चाहते हो। तो ये चाहते हैं कि आप दोनों की दुनिया अलग होने के बावजूद भी आप दोनों के बीच में चीज़ें बनी रहें, ऐसी सिचुएशन ना आए या फिर ऐसी सिचुएशन ना हो जहाँ पे क्या होगा कि एक दूसरे से लड़ रहे हो, झगड़ा कर रहे हो। नो, शांति से चीज़ें चले, कैसे भी करके मैनेज हो जाए चीज़ें, ठीक है। और शायद आप ना हर एक बात को उनसे शेयर करना बहुत पसंद करते हो, आपकी लाइफ में क्या चल रहा है, क्या नहीं चल रहा है, और सबसे इम्पोर्टेंट आपको अपनी प्रॉब्लम शेयर करना और उनसे उस प्रॉब्लम के रिगार्डिंग कोई सोल्यूशन मांगना, ये बहुत ज़्यादा आपको पसंद है। लेकिन आपके पर्सन बिल्कुल अपोजिट है, वो अपने टेंशन आपको नहीं देना चाहते, अपने इश्यूज़ आपको नहीं बताना चाहते, वो वो बस चाहते हैं कि आप दोनों के बीच में बातें होती रहे, चीज़ें कंटिन्यू होती रहे, तुम कमिटमेंट ना मांगो बट बातें तुम शेयर करते रहो, वो चुप रहते रहे। मतलब एक्सपेक्टेशन ज़्यादा मत रखो, उनका वो है कि डोंट एक्सपेक्ट, मुझसे एक्सपेक्ट ज़्यादा मत करो, लेकिन तुम मुझे देते रहो जितना दे सकते हो, पागलों वाली हरकत, ठीक है। <clears throat> और क्या चाहते हैं ये पर्सन एंजल्स प्लीज़ हमें बताएं। The tower, okay angels please clarify, क्यों चाहते हैं ये वो। किंग ऑफ कप्स, देखो इतना प्यार करता है ये इंसान आपको कि ये चाहता है कि तुम इनसे दूर होके खुश रहो। शायद इनको ऐसा लग रहा है कि ये आपको ना खुशी दे पा रहे हैं, ना आपको मेंटल पीस दे पा रहे हैं, ना शांति दे पा रहे हैं, कुछ नहीं दे पा रहे हैं आप। ये सिर्फ आपसे प्यार करते हैं बट ना ही आपके साथ अच्छे से रिश्ते को कंटिन्यू कर पा रहे हैं, कमिटमेंट दे पा रहे हैं, कुछ नहीं। मतलब उनको प्यार है लेकिन वो आपको ना कुछ दे पा रहे हैं, ना आपके साथ चीज़ों को कुछ मैनेज कर पा रहे हैं। सो बेसिकली यहाँ पे सिचुएशन क्या चल रही है कि वो चाहते हैं कि आप दूर हो जाओ और आप अपने लाइफ में बहुत खुश रहो, क्योंकि उनको पता है ज-, ये आपको छोड़ेंगे नहीं, कुछ दिन के बाद फिर वापस आएंगे, फिर ऐसे बात बोलेंगे, कुछ टाइम के बाद वापस आएंगे और फिर आपको वैसे ही डिप्रेस करके रहेंगे। सो ये चाहते हैं कि आप दूर हो जाओ, इनसे निकल जाओ और आप अपनी लाइफ में नई शुरुआत करो, आप अपना खुशी देखो, क्योंकि इनका तो ये पैटर्न चलता रहेगा।
वो बेसिकली चाहते हैं कि आप खुश रहो लाइफ में, आपको कोई डिप्रेशन, आपको कोई परेशानी ना रहे। ये होगी तो कहीं ना कहीं आप डिप्रेस परेशान होगे तो उनको ब्लेम फील होगा कि मेरे लिए ये हो रहा है, राइट। ओके, नेक्स्ट क्या देखूँ, रीयूनियन के बारे में ये क्या सोच रहे हैं वही देखते हैं। एंजल्स प्लीज़ हमें गाइड करें कि ये पर्सन रीयूनियन के बारे में क्या सोचते हैं। एक चीज़ ना मुझे यहाँ पे दिख रहा है, दिल में प्यार और मुंह पे बहुत ज़्यादा गुस्सा। मतलब जो कामनेस दिखना चाहिए ना, प्यार होने के बावजूद भी किसी इंसान से एक कामनेस और एक सॉफ्टनेस जो दिखना चाहिए मुझे नहीं दिख रहा है वो। मुझे ऐसा लगता है वो आपसे प्यार भी करते हैं और दुनिया में सबसे ज़्यादा रूड आपके साथ ही होते हैं, ये मुझे दिख रहा है। और आपको भी लगता होगा ये तो हर एक इंसान से अच्छे से बात कर रहा है, मेरे से क्या प्रॉब्लम है इसको, ठीक है। रीयूनियन के रिगार्डिंग ये पर्सन क्या सोच रहे हैं एंजल्स प्लीज़ हमें ज़रूर बताएं। The magician, full of fortune, ज़रूर रीयूनियन करेंगे ये आपके साथ, ठीक है। सिर्फ रीयूनियन नहीं, आपने अगर इनको कुछ शादी के रिगार्डिंग टाइम दिया है, डेडलाइन दिया है, वो चीज़ भी होगी, मैं इतना ज़रूर बोल सकती हूँ। मैं इसीलिए बोल रही हूँ क्योंकि गोइंग विद the flow का सिचुएशन है, मतलब समय के साथ चलो, ये सिचुएशन उनकी तरफ से है ऑफ कोर्स, लेकिन ये उस चीज़ में चेंज भी चाहते हैं कि जल्दी से जल्दी चीज़ें चेंज हो, टाइमिंग्स चेंज हो और सिचुएशन चेंज हो, पहली बात। दूसरी बात, मजिशियन का कार्ड है, खुद ऐसा कुछ करेंगे जैसे आपको लगेगा कि अनएक्सपेक्टेड, खुद कुछ अनएक्सपेक्टेड ऐसा करेंगे जो सडन आपके रिश्ते में ग्रोथ आएगी या फिर रीयूनियन हो जाएगी और आपने एक्सपेक्ट नहीं किया होगा। और एक चीज़ है, रीयूनियन आपका मैनिफेस्टेशन के ज़रिए भी हो जाएगा अगर आप अच्छे से एक दो महीना बिल्कुल दिमाग से नेगेटिविटी हटा के let go इनको करके, इनको भूल के सिर्फ मैनिफेस्ट करते हो तो हंड्रेड परसेंट आपका एक महीने के अंदर रीयूनियन भी हो जाएगा, ठीक है। अब आपकी गाइड्स क्या गाइड कर रहे हैं देखते हैं। पहले तो आपके पार्टनर की एनर्जी देख लेते हैं, आपकी गाइड्स क्या गाइड कर रहे हैं। फिजिकल बॉडी, प्लेजर, उनका तो वही है कि आपके साथ उनको बहुत प्लेजर, एक बहुत इनर हैप्पीनेस उनको फील होता है। मतलब इनर हैप्पीनेस समझ रहे हो, जो बयान नहीं हो सकता है लेकिन फीलिंग्स बराबर होती है, पहली बात। दूसरी बात यह है कि ये पर्सन आपके साथ टच में रहना चाहते हैं, आपसे मिलना चाहते हैं, आपके साथ चीज़ों को आगे लेके जाना चाहते हैं, क्योंकि कहीं ना कहीं फिज़िकली ये पर्सन आपसे बहुत दूर नहीं रह सकते हैं, इनको आपसे मिलना ही है, इनको आपको देखना ही है, चाहे आपकी फ़ोटोज़ को देख के आपको देखे, बट है, ठीक है। चलो मैं आपके लिए कार्ड्स निकालती हूँ, आपके लिए क्या गाइडेंस है, आपके गाइड्स आपको क्या बोल रहे हैं। <clears throat> लाइक कर दीजिए वीडियो को, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। ब्राविडो, सबसे पहले तो अगर आपको ये रिश्ता चाहिए, आपको इस रिश्ते में लड़ना पड़ेगा, शांति से कुछ नहीं होगा। आप बोलोगे मैं चुपचाप बैठ जाऊं, ये इंसान चुपचाप बैठ जाए, जब भगवान की मर्जी तब रियूनियन होगा, नो। या तो आप मैनिफेस्ट करो, या तो रेमेडी करो, या फिर इस पर्सन के साथ लड़ाई करो। कि लड़ाई मतलब ये कि सॉफ्ट वाली, कि भाई रीयूनियन कर लो मुझसे, कितना दिन वेट करो, चुपचाप बैठने से मतलब नहीं होगा। और एक चीज़ है, जिन लोगों की शादी नहीं हो रही है वो सब इशू है, रिश्ते के लिए लड़ना पड़ेगा, बिना लड़े चुपचाप शांति से चीज़ें नहीं होंगी। और आपको डिसीशंस, आपको डिसीजन लेना ही पड़ेगा। ये उन लोगों के लिए है जो लोगों के पार्टनर बीच रास्ते में बार बार छोड़ के चले जाते हैं। एक फाइनल डिसीजन ले लो, आपको ये छोड़ जाते हैं फिर भी ये आपको चाहिए या फिर आप इनको छोड़ के लाइफ में आगे बढ़ना चाहते हो। आपको एक डिसीजन लेना पड़ेगा, तब जाके आप खुश रहोगे। एक महीने के अंदर लो डिसीजन, मेडिटेशन करो, सोचो, थर्टी टू डेज़ के अंदर डिसीजन लो, हो जाएगा आपका। जो भी आप लाइफ में अचीव करना चाहते हो, शांति चाहते हो, मिल जाएगा। अगर आप ट्राई करते हो कि मुझे इसी इंसान के साथ लड़ाई झगड़ा करके भी साथ रहना है तो वो ठीक है, इस रिश्ते में आप आगे बढ़ो। भूलना चाहते हो तो ठीक है, भूल के आगे बढ़ो, बट कुछ करो ज़रूर, ऐसे लेट गो मत करो चीज़ों को, छोड़ो मत, ठीक है। दैट्स इट, ये थी आपकी रीडिंग। आई होप आपको पसंद आई और मिलते हैं अगले रीडिंग पे। तब तक अपना ख्याल रखें। Bye guys.